नमस्कार दोस्तों, good morning and welcome to this video. आप सबको मालूम ही है कि इस Current Affairs की सीरीज में हम रोजाना Current Affairs के कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं जो कि आपके आने वाले competitive exams के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, बहुत ही रिलेवेंट होते हैं। तो आज जो हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे वो भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं, बहुत रिलेवेंट हैं, आपके Exams में जरूर पूछे जा सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा और साथ में जो एक्स्ट्रा जानकारी दी जाएगी उस जानकारी को हो सके तो आप नोट डाउन जरूर किया करिए, ताकि जो Exam आपका होने वाला होगा अगले एक या दो महीने में या तीन महीने में, आप उसको उस टाइम पे रिवाइज कर पाएँ, आपको पूरा का पूरा कॉन्टेक्स्ट याद हो जाए, ताकि आप Exam में उस क्वेश्चन को गलत ना कर पाएँ और बिना टाइम को वेस्ट किए हुए वहाँ पे क्वेश्चन को इजीली आप सॉल्व कर लें। क्योंकि ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है Current Affairs और स्टेटिक जीके, जिसमें या तो आपको आंसर पता है या तो आपको आंसर नहीं पता है। इसमें सोचने की जरूरत नहीं पड़ती है, सिर्फ आपके मेमोरी पे ये बेस्ड रहता है कि आपको याद है तो यस, अगर आपको नहीं याद है तो नो, राइट। आप तुरंत मूव ऑन कर जाते हैं दूसरे क्वेश्चन में बिना टाइम को वेस्ट किए हुए, राइट। तो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन हो जाता है जब आपको क्वेश्चन या मैटर या कॉन्टेक्स्ट याद रहता है कंप्लीटली, राइट। तो टाइम को बिना वेस्ट किए हुए शुरू करते हैं ये वीडियो और देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, With which country India's Ministry of Defense has signed a project agreement for air-launched unmanned aerial vehicle ALUAV? Bharat के रक्षा मंत्रालय ने किस देश के साथ वायु प्रक्षेपित किए गए मानव रहित हवाई वाहन, जिसको शॉर्ट में ALU बोला, ALUAV बोला जाता है, के लिए एक परियोजना समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो यहाँ पे ऑप्शंस हैं United States of America, France, Russia, Canada. तो जो करेक्ट आंसर है that is United States of America. Ji, United States of America के साथ भारत के रक्षा मंत्रालय ने यहाँ पे ये, आ, ये प्रोजेक्ट एग्रीमेंट किया है और ये जो एग्रीमेंट है basically air launched unmanned aerial vehicle के लिए है, जिसको शॉर्ट में ALUAV बोला जाता है। अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, खासतौर पे एयरफोर्स डिफेंस सिस्टम के लिए, राइट। और पूरे वर्ल्ड में इससे रिलेटेड बहुत सारी रिसर्च चल रही है और ड्रोन भी एक तरीके से इसी का ही पार्ट है। तो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूर इसमें इंडिया को हेल्प मिलेगी और किस तरीके से हेल्प मिलेगी वो आने वाला समय बताएगा। नाउ देखते हैं next question, Who has become the first Indian woman to uh, win two medals at the Paralympics? Paralympic में दो पदक जीतने वाली भारतीय महिला कौन बनी है? तो यहाँ पे ऑप्शंस हैं ज्योति बालन, पलक कोहली, अवनी लेखरा, अरुणा तंवर। तो मैं आपको करेक्ट आंसर पहले बता देता हूँ। करेक्ट आंसर है अवनी लेखरा। जी, ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। पैरालंपिक में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं, राइट। आपको ये भी याद होना चाहिए कि अवनी लेखरा ने गोल्ड मेडल भी जीता है पैरालंपिक 2020 में ही, राइट। आपको अगर इंटरेस्ट आ रहा हो पैरालंपिक में तो आपको ये जरूर याद होना चाहिए। और जैसा कि मैंने आपको बोला है कि पैरालंपिक से रिलेटेड और ओलंपिक से रिलेटेड अपनी एक बाकायदा पतली सी नोटबुक आप बना सकते हैं जिसमें सारे डेटा को आप रख सकते हैं, खासतौर पे इंडिया के टर्म में, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन जरूर बनने हैं आपके आने वाले competitive exams में, राइट। तो मैंने जैसे बताया कि अवनी लेखरा ने गोल्ड मेडल भी जीता है इसी इवेंट में, और वो जो कैटेगरी थी that is 10 metre air rifle standing S H one event में, राइट। तो एक चीज तो ये भी आपको याद कर लेनी चाहिए। वहीं अगर हम ज्योति बालन की बात करें तो ये एक फीमेल आर्चर हैं जो कि पार्टिसिपेट कर रही हैं पैरालंपिक्स में, और पलक कोहली जो हैं ये एक पैरा बैडमिंटन प्लेयर हैं जो भी, ये भी पैरालंपिक में पार्टिसिपेट कर रही हैं। अरुणा तंवर जो हैं इन्होंने भी ताइक्वांडो में पार्टिसिपेशन, पार्टिसिपेशन इनका चल रहा है, राइट। तो अपने आप में ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सारी यहाँ पे फीमेल एथलीट्स हैं, प्लेयर्स हैं जिन्होंने पैरालंपिक्स में पार्टिसिपेट किया है, राइट। और अगर खासतौर पे अरुणा तंवर की बात करें तो अरुणा तंवर जो है वो इंडिया की पहली वीमेन बनी है, इनके नाम भी ये रिकॉर्ड है, इंडिया की पहली वीमेन बनी है जो कि ताइक्वांडो इवेंट में सेलेक्ट की गई थी पैरालंपिक इवेंट के लिए, राइट। तो जरूर इसको आप याद कर लें। नाउ देखते हैं next question. Who has bagged the silver medal in men's uh, high jump T64 event at Tokyo Paralympics? Tokyo Paralympics में पुरुषों की ऊंची कूद T64 स्पर्धा में रजत पदक किसने जीता है? तो यहाँ पे ऑप्शंस हैं प्रवीण कुमार, मरियप्पन थंगवेलु, शरद कुमार, निषाद कुमार। तो जो करेक्ट आंसर है दैट इज प्रवीण कुमार जी। तो प्रवीण कुमार ने आ, ये आ, रजत पदक जीता है किसमें? ऊंची कूद के टी सिक्सटी फोर स्पर्धा में, राइट। अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूर इसको आप याद कर लें। वहीं अगर हम अदर ऑप्शंस की बात करें लाइक मरियप्पन थंगवेलु की, तो इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है, और शरद कुमार की बात करें तो इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है अभी इसी इवेंट में, मतलब कि पैरालंपिक टोक्यो पैरालंपिक्स 2020 में ही, राइट। तो ये भी याद हो जाना चाहिए। वहीं अगर निषाद कुमार की बात करें तो निषाद कुमार ने भी सिल्वर मेडल जीता हुआ है हाई जंप में, पैरालंपिक के हाई जंप इवेंट में। तो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको जरूर याद कर लें। नाउ देखते हैं next question. Which railway station has been awarded a 5-star Eat Right station certification for providing high quality nutritious food to passengers? यात्रियों को उच्च गुणवत्ता पौष्टिक भोजन प्रदान करने के लिए किस रेलवे स्टेशन को 5 स्टार ईट राइट स्टेशन प्रमाणन से सम्मानित किया गया है? तो यहाँ पे जो ऑप्शंस गिवन है वो है Chandigarh railway station, New Delhi railway station, Chennai central railway station and Kanpur central railway station. तो आपको करेक्ट आंसर बताना है, मैं आपको करेक्ट आंसर बता देता हूं। करेक्ट आंसर है चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन जी। इस स्टेशन को ये सर्टिफिकेट दिया गया है और सर्टिफिकेट का नाम क्या है ये भी आपको याद हो जाना चाहिए। इसका नाम है ईट राइट स्टेशन जी, ईट राइट स्टेशन। और ये जो सर्टिफिकेशन दिया जाता है ये उन स्टेशंस को दिया जाता है जिन स्टेशंस में, मतलब जिस स्टेशन में पहुंचने वाले यात्रियों को मुहैया कराए जाने वाले भोजन की क्वालिटी बहुत उच्च होती है या उसमें जो न्यूट्रिशस कंपोनेंट्स होते हैं वो बहुत अच्छा होता है और उसमें साफ़ सफाई भी अच्छी होती है। तो चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन इसमें सेलेक्ट किया गया है इस अवार्ड के लिए, इस सर्टिफिकेशन के लिए, राइट। अच्छा देखिए, अब यहाँ पे ये बात आ रही है भोजन की, मतलब कि भोजन के टर्म में ये सर्टिफिकेशन है, तो जहाँ पे भी फूड की बात आती है वहाँ पे बात आ जाती है F S S A I की। मैं किसकी बात बोल रहा हूँ? F S S A I की, यानी कि food safety and standards authority of India. तो ये जो थोड़ा सा मैं इसको और ब्रीफ कर देता हूँ, food safety and standards authority of India एक स्टेचुरी बॉडी है जो कि इंडियन Government की ministry of health and family welfare के अंडर में इसको बनाया गया था। और एफ एस एस I जो है वो रिस्पॉन्सिबल होती है for protecting and promoting public health, मतलब कि पब्लिक हेल्थ को प्रमोट करने के टर्म में ये रिस्पॉन्सिबल होती है by protecting, by implementing the rules and regulation in terms of food safety, right. तो फूड सेफ्टी या फूड से जो भी संबंधित, मतलब फूड को कैसे बनाया जाना है, फूड को कैसे स्टोर किया जाना है और, और उसमें मतलब कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स यूज किए जाने हैं, किन इंग्रेडिएंट्स को बैन किया जाना है, ये सारे के सारे जो गाइडलाइंस हैं ये सारे के सारे F S S I A K I के थ्रू पेश किए जाते हैं, जारी किए जाते हैं। तो अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेचुरी बॉडी है पब्लिक हेल्थ और फूड सेफ्टी के टर्म में। ये आपको जरूर याद कर लेना चाहिए और ख़ासतौर पे इसका जो फुल फॉर्म है वो तो बिल्कुल ही एकदम दिमाग में रहना चाहिए, क्योंकि छोटे Exams में इसको कई बार पूछा गया है और ये पूछा जाएगा भी, राइट। नाउ देखते हैं next question. Which company has received a license from Defense Research Development Organization DRDO to manufacture and market COVID-19 treatment drug 2-deoxy-D-glucose, जिसको शॉर्ट में 2DG भी बोलते हैं। मतलब कि किस कंपनी को रक्षा अनुसंधान विकास संगठन से कोविड नाइन्टीन उपचार दवा टू डीऑक्सी डी ग्लूकोज यानी टू डी जी के उत्पादन और विपणन के लिए लाइसेंस प्राप्त हुआ है। तो यहाँ पे ऑप्शंस हैं Cipla limited, Granules India limited, Cadila health care limited, Ranbaxy laboratories limited. तो यहाँ पे आपको मैं करेक्ट आंसर बता देता हूँ। करेक्ट आंसर है ग्रैन्यूल्स इंडिया लिमिटेड। जी, तो ग्रैन्यूल्स इंडिया लिमिटेड जो है वो fast growing pharmaceutical supplier company है और uh, जितने भी मेजर मार्केट्स हैं इन दी वर्ल्ड, मतलब कि फार्मास्यूटिकल जो मार्केट है उसमें एक तरीके से इसका uh, बहुत अहम रोल है, बहुत मेजर एक तरीके से पार्ट है, राइट। अगर यहाँ पे हम दवा की बात करें, दवा का जो नाम है that is two deoxy D glucose two G. आपने न्यूज अगर देखी हो तो जरूर आपने इसको सुना होगा, खूब इसको चर्चा हुई थी। डीआरडीओ ने ये दवा की रिसर्च की थी टू डी जी यानी कि टू डीऑक्सी डी ग्लूकोज की, राइट। तो अपने आप में इसका एक काम करने का तरीका होता है और ये एक तरीके से ग्लाइकोलिसिस इनहिबिटेंट के तौर पे काम करता है, मतलब कि ये जब मॉलिक्यूल पहुंचता है तो वो ग्लाइकोलिसिस को एक तरीके से रोक देता है टेम्परेरी तौर पे, राइट। यूं कह लें कि ये उन सेल्स में ऊर्जा को पहुंचने से रोकता है जो कि इन्फेक्टेड सेल्स होती हैं, या खासतौर पे अगर हम कोविड की बात करें तो कोविड से जो डैमेज्ड या बेकार सेल्स हो जाती हैं उन तक फूड को या ग्लूकोज को पहुंचने से रोकता है। इसमें और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं, अगर आप इसको डिटेल में समझना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करिए, इसमें ज़रूर एक वीडियो बन सकता है और इसको आपको डिटेल में समझाया जा सकता है, राइट। तो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। ग्रैन्यूल्स लिमिटेड ने इसको लाइसेंस प्राप्त किया है इनसे और ये इसका एक तरीके से मैन्युफैक्चरिंग और विपणन करने जा रही है। इसका किस तरीके से यूज होना है ये भी मैं आपको बता दूं कि जो drug controller general of India है उसने इसको परमिशन दे दी है फॉर द इमरजेंसी यूज, मतलब कि कोविड पेशेंट के इमरजेंसी के तौर पे, मतलब अगर उसमें इमरजेंसी आ रही है तो एक सहायक थेरेपी के तौर पे इस मेडिसिन को लिया जा सकता है। मेडिसिन का नाम क्या है? Two deoxy D glucose two D G. ये जरूर आपको याद हो जाना चाहिए, राइट। तो ये थे हमारे आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि Exam रिलेवेंट हैं, इंपॉर्टेंट हैं, जरूर आप इसको याद कर लें, नोट कर लें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर वीडियो में नए हैं, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिस ना हो। और सोशल मीडिया में फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी हमको फॉलो करें ताकि वहाँ पे भी जो आपको अपडेट्स दी जाती हैं, जानकारी दी जाती हैं, वो आपसे मिस ना हो, राइट। तो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।